जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को। आज की इस वीडियो में जो ये भैरव सीरीज़ की चौथी वीडियो है और काल भैरव के बारे में अंतिम वीडियो है, इन दो इस वीडियो में मैंने अभी तक जो पिछली वीडियोस बनाई हैं उन वीडियोस के अंदर मैंने बाबा के बारे में आपको बताया है, उनकी अस्त्रों शस्त्रों के बारे में, उनके भोग के बारे में आपको बताया है और उनकी उत्पत्ति की कथा के बारे में आपको बताया है। तो इस वीडियो के अंदर मैं मैं काल भैरव की जो सीरीज़ चल रही थी इसको समाप्त करूँगा और कल से अब असितांग भैरव की सीरीज़ जो है वो शुरू होगी। चार या पांच वीडियो उनके भी बनेंगे जिस तरीके से काल भैरव के बने थे। तो सोचने वाली बात यह है कि व्यक्ति काल भैरव का साधक तो बन जाता है कि मंत्र जाप कर रहे हैं, साधक बन गए, लेकिन वो काल भैरव का भक्त नहीं बन पाता। इसके दो मुख्य कारण हैं। काल भैरव का देखिए साधक होने में और भक्त होने में ज़मीन आसमान का अंतर होता है, ठीक है। साधक भक्त हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन एक भक्त हर हाल में साधक होता ही होता है। वो कैसे, मैं आपको इस वीडियो में काल भैरव के दो भक्तों की कथा बताऊंगा और उससे आप लोगों को समझ में आएगा कि काल भैरव का भक्त होने में ज़्यादा फ़ायदा है या काल भैरव का साधक होने में ज़्यादा फ़ायदा है, ठीक है। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं ना कि हमें तंत्र में, तंत्र क्षेत्र में हमें ये बताया जाता है कि इनकी उपासना से हमें सिद्धियाँ मिलती हैं, शक्तियाँ मिलती हैं। हम लोग भैरव तंत्र की जो पुस्तकें पढ़ते हैं उनके अंदर भी इनकी सिद्धियों शक्तियों की बात लिखी हुई है। लेकिन जिस तरीके से पुराणों में देवताओं के भक्तों के बारे में कथाएं होती हैं, उस तरीके से भैरव जी के भक्तों के बारे में कथाएं जो हैं वो बहुत कम मिलती हैं कहीं पर भी। मतलब मैंने यूट्यूब पे देखा तो यूट्यूब पे मेरे को ऐसी कोई कथा या फिर कहानी या फिर ऐसी समझ में नहीं आई, ना किसी ने बताई हुई है जो उनके भक्तों के बारे में आपको बताती हो। और कोई भी पूजा या फिर कोई भी साधना तब तक सफल नहीं हो सकती जब तक कि उस साधना में भक्ति का समावेश ना हो। इसी उद्देश्य से कि बाबा की ये कथाएं आपके मन में भक्ति को जागृत करेंगी प्रभु के प्रति, और आप लोग एक साधक की जगह पे एक भक्त बन करके प्रयास करेंगे। सबसे पहली कथा जो आती है वो आती है एलादी की। आप में से कुछ लोगों ने एलादी का नाम सुना होगा, कुछ लोगों ने नहीं सुना होगा, क्योंकि जो लोग भैरव चालीसा का जाप करते हैं, पाठ करते हैं, उनको उन्होंने एलादी का नाम सुना होगा। उसके अंदर भैरव चालीसा में एलादी का जिक्र आता है, ठीक है। लेकिन उसकी कथा क्या है वो कोई जानता नहीं है। इसकी कथा मैं आपको बताता हूँ, देखिए। और वो व्यक्ति ऐसा था जिसके मैं बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। ये साउथ की तरफ में, मतलब दक्षिण भारत की तरफ का ये व्यक्ति रहने वाला था, एलादी। और इस व्यक्ति को तंत्र मंत्र नहीं आता था, क्योंकि ये एक शूद्र समाज का व्यक्ति था। ठीक है। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि शूद्रों को पूर्व काल में वेद अध्ययन करने की या पूजा पाठ करने की आज्ञा नहीं होती थी, जिस कारण से ये व्यक्ति कुछ कर नहीं पाया। लेकिन इसकी, इसने बाबा काल भैरव के पास में इसकी, इसके पास में बाबा की कोई मूर्ति नहीं थी, कोई फ़ोटो नहीं थी, कुछ नहीं था। लेकिन इसका एक नियम था। इसका नियम ये था कि वो व्यक्ति जो भी अन्न बनाता था, उसके घर में जो भी अन्न बनता था, उस अन्न के तीन भाग होते थे। तीन भाग कैसे? अन्न का पहला हिस्सा वो बाबा को भोग लगा देता था, अन्न का दूसरा हिस्सा वो खुद खा लेता था, और तीसरा हिस्सा फिर बाबा को भोग लगा देता था। उसका मानना ये था कि आरंभ प्रभु से है, अंत प्रभु से है, बीच में जो बचा वो मेरा है, वो मेरे हिस्से का है। ये मान करके वो नित्य प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन वो बाबा को भोग लगाता था। तो एक दिन क्या हुआ कि बाबा ने उसकी परीक्षा लेने की सोची कि मैं इसकी परीक्षा लूँगा आज। उन्होंने क्या किया, उसके घर के अंदर जितने अन्न के बर्तन थे वो सबको खाली कर दिया, सबको रिक्त कर दिया। उनमें किसी भी बर्तन में कोई भी अन्न था नहीं उस समय। और जब वो व्यक्ति खाना बनाने के लिए बैठा तो बनाने के साथ में क्या हुआ, उसने देखा कि अन्न के सारे बर्तन खाली पड़े हैं। तो उसने जा कर के किसी अपने आस पड़ोस के व्यक्ति से कुछ चावल लेकर के आया। लेकिन उसकी किस्मत इतनी ख़राब थी, बाबा की, अब उसकी किस्मत ख़राब कह लीजिए या बाबा की लीला कह लीजिए, वो जिस कपड़े में चावल लेकर के जा रहा था वो कपड़ा रास्ते में ही फट गया और चावल के सारे दाने जो थे वो कीचड़ में गिर गए। केवल एक दाना था, चावल का केवल एक दाना था जो कीचड़ के बाहर था। उसने उसी दाने को उठाया, उठा करके धोया, धोने के बाद में उसे ला करके पकाया। पकाने के बाद में जब उसने उस चावल के टुकड़े के तीन, चावल के तीन टुकड़े किए, जैसा कि उसका हमेशा का डेली का नियम था, उसने उस चावल के टुकड़े के तीन टुकड़े करे, चावल के दाने के तीन टुकड़े करे। उसमें से उसने पहला दाना और दूसरा दाना, जो आखिरी का दाना था, ये दो, दो टुकड़े उसने प्रभु को अर्पित कर दिए कि प्रभु ये आपका आज का भोग है और मेरे को क्षमा करो, मेरे पास में इससे ज़्यादा आज कुछ है नहीं। तो ये हुआ। ये होने के बाद में उसने एक दाना जो था वो बेचारे ने अपने लिए बचा के रखा हुआ था कि मैं इससे को मैं खा लूँगा।
लेकिन कहते हैं ना कि जब प्रभु परीक्षा लेने पे आते हैं ना तो वो भक्ति को झकझोर के रख देते हैं। उस समय पे क्या हुआ, एक कुत्ता आया और उस कुत्ते ने आकर के वो दो चावल के टुकड़े जो उन्होंने भैरव के नाम पे अर्पित करे हुए थे वो उस कुत्ते ने चाट लिए, खा गया उनको। ठीक है, अब वो फिर सोच में पड़ गया कि अब करे तो करे क्या। तो अंत में उसने फिर क्या किया, उसने वो जो चावल का टुकड़ा था उसने वो भी उस कुत्ते को खिला दिया और उसको बोला कि प्रभु अगर आप नहीं खा पाओगे तो मैं भी नहीं खाऊंगा। तो जब उसने ये बात बोली कि अगर आप नहीं खा पाओगे, अगर आप नहीं खाओगे तो मैं भी नहीं खाऊंगा, ये बोलने के बाद में वो सोने के लिए सोने जा सोने के लिए जाने लगा। तो उस समय वहाँ पे बाबा काल भैरव जो थे वो प्रकट हुए और प्रकट होकर के उन्होंने उनसे कहा कि तू भूखा क्यों सो रहा है, तू मेरे को भोग लगाना चाहता था, मैंने भोग लगा लिया है। तो उन्होंने बोला कि प्रभु लेकिन आपने भोग लगाया कैसे, मैंने तो जो चावल रखे थे वो तो कुत्ता खा गया था। तो उन्होंने बोला कि मेरा कुत, वो कुत्ता मेरा वाहन था, उसके रूप में मैं ही आया था वो भोग लेने के लिए, और मैं तुम्हारी भक्ति से जो है वो अत्यंत प्रसन्न हूँ और तुम मांगो कि तुम क्या मांगते हो। तो उसने फिर ये मांगा, उस उस संत ने उस संत ने उसको मैं संत बोलूँगा, उस संत ने फिर ये मांगा कि मेरी आपकी जो भक्ति है वो भक्ति स्थिर रहे। स्थिर रहने का अर्थ ये है कि मेरी आपकी भक्ति के बीच में कोई व्यवधान ना आए, कोई बीच में बोलने वाला ना हो, और मुझे ज्ञान हो, मुझे इस तरीके से ज्ञान हो कि मैं लोगों को आपके बारे में बता सकूं, आपके बारे में सिखा सकूं, और ये चीज़ें मैं करना चाहता हूँ। दूसरी चीज़ कि आने वाले समय में जब भी मेरे दरवाज़े पर कोई आए तो वो भूखा ना जाए कभी। मेरे पास में मेरे को महल नहीं चाहिए, मेरे को सोने चांदी नहीं चाहिए, लेकिन मेरे को इतना चाहिए कि अगर कोई मेरे दरवाजे पे भूखा आता है तो उसे मैं भोजन करा सकूं। वो होने के बाद में बाबा ने उसे वरदान दिया, बाबा ने उसे ज्ञान दिया, उसके गुरु बन करके उसको ज्ञान दिया, ठीक है, और उसके अन्न के भंडार उन्होंने इतने भरे कि वो व्यक्ति चिरकाल तक सुखी होकर के रहा। इस कथा से हमको ये समझने को मिलता है कि बाबा को ना मंत्र चाहिए, ना तंत्र चाहिए, ना उन्हें किसी तरीके से कोई भोग चाहिए, ना ही वो किसी तरीके के भोग के लालची हैं, ठीक है। लेकिन उन्हें वो जो चाहिए वो चाहिए उन्हें सच्ची भक्ति। अगर वो उन्हें मिलती है, अगर उन्हें आपकी भक्ति की पहचान हो जाती है कि अगर आपकी भक्ति सच्ची है और वो उनको पता चल जाता है, तो फिर उसके बाद में आपको कभी किसी से कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो आपको इतना देंगे, ठीक है। अब बात करते हैं कि अब दूसरी कथा की बात करते हैं, जो दूसरी कथा कहानी मैं बताने जा रहा था। ये जो कहानी है ये एक बच्ची की कहानी है। छोटी सी बच्ची थी, अपर्णा नाम था उसका, ठीक है। और वो बच्ची जो थी, जब वो उसके पिता जो थे, उसके पिता एक बहुत पहुँचे हुए तांत्रिक थे जो कि भैरव की उपा-, भैरव के उपासक थे, ठीक है। जैसे कि तंत्र हर व्यक्ति होता है, वो भी भैरव के उपासक थे। तो उसके पिता जो थे वो शाबर मंत्रों के काफ़ी प्रच-, वो, वो थे, मतलब मानने वाले व्यक्ति थे। तो जब वो बच्ची, बच्ची करीब सात आठ साल की थी, उस बच्ची ने देखा कि मेरे पिता जब मंत्र पढ़ते हैं या फिर जाप करते हैं तो जाप में वो ऐसी ऐसी आन दे देते हैं, ऐसी ऐसी कस्में दे देते हैं कि उस लड़की को बहुत बुरा लगता था। वो उस बच्ची को बहुत बुरा लगता था, लेकिन वो कह भी क्या सकती थी। वो समझाती थी, समझाती थी, तो उसके पापा उसको मजाक में टाल देते थे, कोई नहीं सुनता था, ठीक है। तो एक दिन उसके पिता ने कुछ पता नहीं क्या तो कुछ करा, उसके पिता ने एक मुर्गा ला करके और उस मुर्गे की बलि उन्होंने भैरव को दे दी। बलि देने का मतलब है कि उन्होंने उस मुर्गे की, मुर्गे की गर्दन काटी, गर्दन काट करके उसका खून जो था भैरव के मुंह पर उन्होंने लगा दिया कि ले खा, ठीक है। उस बच्ची को बहुत बुरा लगा, क्योंकि कोई भी ऐसे देखेगा तो, क्योंकि अब उस बच्ची के लिए वो कोई तंत्र के देवता नहीं थे, वो भगवान थे, ठीक है। जैसे सारे भगवान को मानती थी वैसे उसी तरीके से वो उनको भी मानती थी। और जब उसने इस तरीके से देखा कि मेरे पिता इस तरीके से व्यवहार कर रहे हैं प्रभु के साथ में, उस बच्ची को बहुत बुरा लगा और उसने मन ही मन उसने एक बात बोली कि अगर मेरे भाव सच्चे हैं और मेरे प्रभु के प्रति मेरे भाव जो है वो सत्य हैं, तो आज के बाद में आपका किया हुआ कोई भी काम जो है वो सफल नहीं होगा। तो वो व्यक्ति जो एक समय पे अपने, अपने क्षेत्र का पहुंचा हुआ तांत्रिक था, उस दिन के बाद से उस व्यक्ति की सिद्धियों ने काम करना बंद कर दिया, शक्तियों ने काम करना बंद कर दिया। वो भोग भी देता था, वो मंत्र भी जाप करता था, सब कुछ करता था, लेकिन उसके बाद में उसको कुछ हुआ नहीं। तो एक दिन क्या हुआ कि उस व्यक्ति, वो व्यक्ति जब उसका वो समय आ गया था कि वो व्यक्ति भूखे मरने लग गया था, जिसके पास में कभी सोने चांदी की कमी नहीं हुई, कि जिसके पास में कभी अन्न, अन्न की कमी नहीं हुई, वो व्यक्ति ऐसा हो गया कि एक टाइम पे वो भूखा मरने लग गया, ठीक है। और सीधी सी बात है भाई साहब, भूखे पेट तो भजन भी नहीं होता। जब उस व्यक्ति को भूख लगती थी, जब उस व्यक्ति को दरिद्रता ने त-, त्रास देना शुरू किया, उसके मन अपने आप जो है पूजा पाठ से हट करके निकल गया। वो गलत रास्ते पे चल पड़ा, गलत चीज़ों में संलग्न हो गया और इस तरीके की हरकतें करने लग गया जिससे कि उसके जो बचे हुए जो पुण्य थे वो भी क्षय होने लग गए धीरे धीरे। तो उस बच्ची ने एक दिन क्या किया, उस बच्ची ने बाबा से पूछा, मूर्ति के सामने बैठ करके उसने बाबा से पूछा कि प्रभु किस चीज़ की वजह से मेरे पिता को इतना कष्ट हो रहा है, क्यों हो रहा है? तो उस मूर्ति ने तो कुछ बोला नहीं, लेकिन उसी रात को उस बच्ची के सपने में बाबा भैरवनाथ काल भैरव आए थे और आकर के उन्होंने बोला कि बेटा तूने ही तो बोला था कि इनकी कोई सिद्धि शक्ति काम ना करे, तो मैंने कर दिया।
तो वो बच्ची उनसे पूछती है कि प्रभु मैंने तो कभी आपकी पूजा पाठ करी नहीं, जिस तरीके से मैंने तो बाबा भोग देते हैं आपको उस तरीके से मैंने तो कभी भोग दिया भी नहीं, तो फिर आप मेरी बात क्यों मान रहे हो? तो उन्होंने बोला कि बेटा तेरा बाप जो करता है वो अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए करता है, लेकिन तूने जो मांगा था वो भलाई के लिए मांगा था, तूने किसी का भला सोच करके मांगा था, ठीक है। तेरे अपने भाव जो थे तेरे भगवान के प्रति इतने शुद्ध थे कि मेरे को आना पड़ा। तो उस बच्ची ने अपने पिता को सुबह सुबह उठ करके अगले दिन ये बात बताई। जब उसने अपने पिता को ये बात बताई तो उसके पिता ने उस लड़की के पैर छू लिए। उन्होंने बोला कि जिस शक्ति की उपासना करते करते मेरा जीवन बीत गया, जिसने आज तक कभी मुझे एक बार ये भी नहीं पूछ कर पलट करके बोला कि तू सही है कि गलत है, उसने तेरी एक बात मान करके तेरी, तेरे कहने पे मेरी सारी चीज़ों को ख़त्म कर दिया, मेरे को बर्बाद कर दिया। तो ये भक्ति की शक्ति होती है, ठीक है, ये भक्ति की शक्ति होती है। इसमें किसी तंत्र की ज़रूरत नहीं पड़ती, किसी मंत्र की ज़रूरत नहीं पड़ती, किसी भोग की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपके भाव शुद्ध हैं तो आप एक बार भी बोलोगे तो वो आप बात आपके भगवान तक पहुंच जाएगी। और यही सत्य है। मंत्र तंत्र यंत्र सब रखे रह जाते हैं जब भक्ति अपनी शक्ति दिखाने पे आती है, ठीक है। क्योंकि शक्ति से केवल आपको शक्ति मिलेगी, लेकिन भक्ति से आपको वो मिलेगा जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, जिसका वर्णन मैं शब्दों में नहीं कर सकता, ठीक है। तो बजाय बजाय कि आप तंत्र मंत्र के चक्करों में पड़ो, बजाय कि आप मंत्र जाप करने बैठो कि मैं इतना मंत्र जाप कर दूंगा तो मेरे को भैरव खड़े होकर के मेरे को चूम लेंगे, मेरी पप्पी ले लेंगे और भैरव मेरे कहने पे मेरे गुलाम हो जाएंगे, ऐसा वैसा हो जाएगा। तो ऐसा जब तक आपकी मानसिकता ये रहेगी तब तक आपको सिद्धि शक्ति तो भूल की बात, दूर की बात है, आपको बाबा की कृपा तक प्राप्त नहीं होगी। इन भक्तों की कहानियाँ सुनाने के पीछे मेरे को आपको उद्देश्य केवल इतना था कि आप लोग ये समझें कि तंत्र मंत्र में वो शक्ति नहीं है जो शक्ति एक भक्त के भक्ति में होती है, जो शक्ति नियमों की सार्थकता में होती है, ठीक है। एलादी ने एक नियम बनाया था कि मैं जब तक दो टुकड़े करके उसके प्रभु को अर्पित नहीं करूंगा तब तक मैं खाऊंगा नहीं। उसका यही नियम जो था उसको अंत में भैरव का प्रत्यक्षीकरण तक करवा गया। आज की डेट में कितने ऐसे बच्चे हैं साधक जो जिन्होंने कि लाखों मंत्र जाप करने के बाद भी भैरव का प्रत्यक्षीकरण किया हो? कोई नहीं है, ठीक है ना, कोई भी ऐसा नहीं है। तो बाबा काल भैरव की तो बात अलग ही है। काल भैरव किसी के गुलाम नहीं है, काल भैरव किसी के नौकर नहीं है कि आप कहोगे आप वो करेंगे, आप जो बोलोगे वो वो करेंगे, ठीक है ना। तो यही चीज़ है जो मैं आप लोगों को समझाना चाह रहा था कि आप लोग भक्ति से प्राप्त करने की कोशिश करिए। भक्ति से जब आप प्राप्त करने की कोशिश करेंगे तब आपको चीज़ें प्राप्त होंगी। और दूसरी बात यह कि भक्ति में कभी प्राप्त करने की आशा या आशंका होती ही नहीं है, ठीक है। इतिहास गवाह है, इतिहास उठा करके देख लीजिए, आज तक जितने भी लोग जो तंत्र मंत्र के सारे सिद्धियों को, शक्तियों को सिद्ध करने चले थे, उनका हाल क्या है आज की डेट में। और वो लोग जो भक्त बन करके बने थे, जैसे रामकृष्ण परमहंस हुए या फिर वामदेव जी हुए, तो ये जो लोग थे इन्होंने भक्ति करी थी और इनकी भक्ति के कारण इनको संसार में अनंत कीर्ति प्राप्त हुई थी। आज तक लोग इनके नाम की, उनके नाम के उदाहरण देते हैं। तो काम इस तरीके से करो, ठीक है। आपको, आप साधा को मंत्र जाप करते हो, अच्छी बात है, आप कल को मर जाओगे कुत्ता भी नहीं पूछेगा आपको, ठीक है ना, पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ के, क्योंकि काल भैरव के और ऐसे ऐसे साधक थोक में भरे पड़े हैं, कोई कोई उनकी दो राय नहीं है, ठीक है। तो काम ऐसा करो कि आपको कुत्तों की मौत ना मरना पड़े, ठीक है। काम ऐसा करो कि आपको आपके मरने के बाद चार लोग पूछने वाले बचें कि हाँ वो बंदा ऐसा था, ठीक है ना। तो इसी वीडियो के साथ में, इन्हीं बा, मेरी बातों के साथ में आशा करता हूँ कि आप लोग मेरी बातें समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। इसी के साथ में मैं ये वीडियो रोक रहा हूँ, क्योंकि बोलने बैठूंगा तो फिर बहुत चीज़ें भरी पड़ी है दिमाग में बोलने के लिए, लेकिन उसमें फिर कुछ लोगों को अच्छा लगेगा, कुछ लोगों को बुरा लगेगा, तो मैं नहीं बोल रहा। कल से जो मैं असितांग भैरव की वीडियोस चालू करूँगा, जो अष्ट भैरव में सबसे प्रथम भैरव है, उनकी वीडियो मैं कल से चालू करूँगा और उनकी साधनाओं के बारे में आपको बताऊँगा। काल भैरव का जो मूल मंत्र है, ओम श्रीम काल भैरवाय नमः या ओम क्रीम काल भैरवाय नमः या ओम भ्रीम काल भैरवाय नमः, ओम भ्रंग काल भैरवाय नमः, ये इनमें से किसी भी मंत्र का आप नॉर्मल जाप कर सकते हैं, ठीक है। और विधि विधानों की ज़रूरत नहीं पड़ती इनके जाप में, जब तक कि आप सात्विक विधि से बिना किसी चीज़ की आशा के आप प्राप्त करते हैं, कोशिश करते हैं इनको पाने की, ठीक है। अभी के लिए इस वीडियो में केवल इतने। जय श्री महाकाल आप लोगों को।